एक बड़ी खबर एंडियो मिद्वार वीना देवी पर हमला हुआ है एक बड़ी खबर एंडियो मिद्वार पर हमले की खबर है बदमाचों ने गाड़ी रोक कर इस घट्टा को अंजाम दिया और काफिले पर कुछ लोगों ने रोका और लोग की मदद से वीना देवी को सु सब की बड़ी खबर आपको बता रहें बदमाशों ने गाड़ी रोक कर पिस्टल दिखाई है विना देवी जो वैशाली से उमीदवार है उनका जिक्रम कर रहें लोगों की मदद से विना देवी को वहां से सुरक्षित बाहर निकाल लिया क्या है एंडी ए उमीदवार विना देवी पर हमला हुआ है बदमाशों ने गारी रोक कर उन्हें पिस्टल दिखाई है सब की बहुत बड़ी खबर आपको बता रहें उनके काफिले पर हमला हुआ है अब से थोड़ी दिर पहले आपने नियूज 18 पर उनकी तस्विर देखी थी जब वो अपने पूरे परिव इस घर्टा को अंजाम दिया है लेकिन ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर ये लोग कौन थे क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी से समंधु रखते हैं कौन थे इसके बारे में पूरी ज़ाच चल रही है लेकिन ये बड़ी खबर है एंडियो मिद्वार से विया देवी इसी गाड़ी पर सवार थी उन्हें रोका गया है आवाज ज़रा सुनिये तो जो गाड़ी के बार बुर्साल जो लोग थे उनके बारे में पता लगाया जा रहा है कौन से लोग थे जिनों ने नंकी गाड़ी को रोका क्या मकसद उनका था क्योंकि जब वोट के बार जो जा रही थी तो ऐसे में उनकी गाड़ी को रोकना किसने रोकने की कोशिश की कौन लोग थे इतनी बड़ी भीड यहां कैसे जमा हो गई और विनीता हमारे साथ हमारे समधाता मौझूद हैं विनीता क्या खबर है क्या कुछ पता चल पाए आप तक आप बिल्कुल जिस तरीके से आज वैशाली के अलग-अलग शेत्रों में वोटिंग चल रही है सुबह से ही जो एंडी उमिद्वार है विना देवी वो अलग-अलग बुथो पर घूम रही है देख रही है कि कहां पर क्या कुछ है और खोदी वो बारू अपने पूरे परिवार के साथ वोट करने भी गई थी एसी दोरान जब वो वहाँ से निकली तो जो यादो बश्ती है वहाँ पे उनके काफिले को रोक लिया गया कई जो यूवक्त है वो वहाँ पे प्रदर्शन करने लगे हम जानना चाहेंगे कि कौन लोग थे क्या क्यूंकि गाड़ी के अंदर आप थी और बाहर जो तस्वीरे हम तक पहुंची उसमें हम देख रहे हैं कि गुसाए जो लोग थे काफी भीड थी कौन लोग थे क्या भी तक आपको जानकारी मिल पाई है हम जा रहे थे पूरे यादब लोग के बस्ती हैं मैं जा रही थी तो वो लोग एक अचानक गारी के पास आके आप लोग तस्वीर के आहीं होगा वीडियो गाली बाली बोलने लगे हाथ में कुछ रख ले था अपने वीडियो बना रहा था हाथ यार भी रख ले था वीड सुरक्षा गार्ट्स तो थे ना उन्होंने बाहर लोग को रोखने की कोशिच नहीं की नहीं की तभी तो निकले वहां तब फिर ठाना है पारू ठाना तब हमको निकाल के ले गया अब जहां पर यह घटना घटी है कौन सी जगह थी कितना मद्दान केंद्र से कितनी दूरी मद्दान केंद्र से मात दो लगा दो सोफिर चलिए बहुत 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 शुक्रिया विनादेवी जी हमसे बाचीट करने के लिए तो विनादेवी तो उन्होंने साथ पर पर कहा कि उनकी गाड़ी को रोका गया उनके हाथ में कुछ था अलांकि वो यह बता पाने में समर थे इस वक्त की क्या था लेकिन जो लोग बता रहे हैं कि प्रिस्टल दिखाई गई है और विनीता हमारे साथ चुड़ी हुई है विनीता विनादेवी को आपने सुना काफी डरी हुई लग रही है उन्होंने कहा कि कौन थे हम पहचान नहीं पाए और सुरक्षा गाड़ जो उनके साथ मौझूद थे उन्होंने उन्हें वहाँ से बाहर निकाला किसी तरह है बिलकुल और कोशिश भी की गई क्यूंकि जिस तरीके से अभी वो बता नहीं पा रही है कि आखिर उनके साथ क्या हत्यार था लेकिन असानी लोगों का उनके परिजनों का कहना है कि जि उनके सुरक्षा गाड़ भी उसी गारी में मौझब थे। कि किस मकसद से उन युवाओं ने वहाँ पर गाड़ी को रोकने की कोशिश की, क्या वो कुछ किसी तरह की डिमांड कर रहे थे, कुछ मांग उनकी तरह से की जा रही थी, क्यों इतने आक्रोशित है, क्यों गुस्ताईव हैं? एक तरीके से मकसद तो पता नहीं चल रहा है, लेकिन एक तरीके से ये विरोध प्रदर्शन है, एक तरीके से विना देवी का विरोध किया गया है, यादो टोला में बुथ नमर 88 पर जहाँ पर वो गुजर रही थी, वहाँ पर उनके साथ इस तरीके से उन पर एक तरीके से ह हमला किया गया है हाला कि अस्थानिये लोगों ने सूजबुस से काम लिया अस्थानिये लोगों ने जो असमाजिक तत्वे थे जो हमला करने की कोशिश कर रहे थे उन्हें वहां से हटाया और विना देवी को सकुशल वहां से आगे निकाला गया मकसद नहीं पता चल पाया है कि आखिर क्यों जो उमिदवार है एंडिये की विना देभी उनके साथ ऐसा क्यों किया गया क्यों हमला करनी की कोशिश की गई क्यों पिस्टल दिखाया गया क्यों मुर्दाबाद के नारे लगाए गए लेकिन साफ है कि आदो टोला की घटना है बुथ नमर 88 है विना देभी दरी हुई हैं बता नहीं पा रही हैं लेकिन फिलाल जो अस्थानी लोग हैं सब कुशल उन्हें उस घटना वाली जगह से अलग ले गए हैं जी बहुत शुक्रिया विनिता हैं अमसे बाचवित करने के लिए तो इस वक्त विनिता मिश्रा जो कि हमारी समधाता है उन्होंने साफ़तोर पर कहा कि अभी वो डैरी हुई है लेकिन अभी आगे इसकी जाचारी होगी और जहां पर ये घटना घटी है जहां पर ये घटना घ जाएगी कि जो स्टॉड़